और संसार को चाहते चाहते, संसार का कुछ मिला, तो संभालते संभालते, टेंशन में आकर परेशान हो जाते, अब भगवान को चाहो और भगवान मिले तो फिर उनको संभालने का टेंशन नहीं होता, इंकम टेक्स वाला भगवान नहीं ले जाएगा, पड़ोसी जेलसी नही के अंदर चिपकली होके बटकना पड़ेगा, बूत होके, अभी नहीं मिले, लेकिन ऐसा मकान बनाना था, तो गुरूसी के मकान में कीडे मकोडे होकर बटको, बस इच्छा पूरी कर लो, संसार को चाहेंगे, और संसार नहीं मिला, तो भी बटकाएगा उसमें, उस योनियों में, अगर मिल गया, तो भी संभालने का टेंशन देके, फिर मन बटकाएगा, संसार चाहने मात्र से नहीं मिलता है, उद्योग और प्रारब्द, और तीवर चाह हुई, उद्योग और प्रारब्द नहीं हुई, तो पर उस प्रकार का शरीर, एक बार एक, इंद्र ने विश्व कर्मा को बुलाया, कि मेरे लिए एक ऐसे महल का निर्भान करो, जो आज तक कहीं न बनाओ, ऐसे रत्म, मानेक मोतियों की दिवारें जम जमाती हो, ऐसे हवादार महल कार निर्मान करो कि उसमें प्रवेश करने के बाद बाहर, निकलने की चाहिन्या हो, भास ऐसा शुखत महल मनाओ, विश्व कर्मा अद्वत्य महल बना। विश्व कर्मा ने नमस्कार करके विदाय ली, जाकर ब्रम्मा जी कम दर्वाजा खट-खटाया। कि इंद्र दें वैसा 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 कहा कि इसी व्यक्या कि इतना लंबा चुड़ा बड़ा महल बना रही है। अब उनका तो समय और आयुष्य पूरी हो रही है। उच्छी वर्षों में। अभी भी उनको ये बनाओ, ये बनाओ, ये लगाए। अब आप ही कहो कि मैं कहा आजाओं। ब्रमजिना का तुम एक बार बना तो लो। महल देखने इंद्र आएगा तब देखना महल की गहरी कुठिया से में निकल के आजाओंगा। और इंद्र का मुख बंक कर देंगे। आखिर उनका भी मंगल चाहते ही नि तुम। ठीक है। बड़या महल आओ हो, ऐसा सुन्दर महल बनाए कि इंद्र देखते देखते दंग रहे के। विष्वकर्माः वास्तों में तुम विष्वकर्माः हो विष्वकर्माः कितना सुन्दर दिवारे, जरोखे कितने महरुटMom एक खंड दूसरा खंड तीसरा खंड क्या है वह है। आज तक केंद्रों में से किसी इंड्र का ऐसा महल नहीं था होई स्ववोव, कैसा सुन्दर है, क्या बड़ी हो भूग मिलते तो और वासना बढ़ती है, वज़वान मिलते तो वासना मिरती भोग भोगने से शक्ती का हरास उता अर वगवान के रस्ती शक्ती का लिखास होता इंद्र को महल देखकर जो भोग सुख मिल रहा था से मिल रहा था न, ऐसे करते करते एक खंड दूसरा खंड दूसरा है से अंदर किंगे तो एक अजगे भी बूठा निकला, होई, तुम इस महल में से दिवार में से कैसे निकले, तुम कौन हो, कहां से आयो, ये दिवार में से कैसे निकले, बुले जैसे ये निकले हैं, वैसे हम भी निकले हैं, उनका छोटा सरीर हमारा थोड़ा बढ़ा है, सो तो है, तो तो है, हजीव माद मी दिखते हो, ये मकोडे ये निकले, और तुम निकले, उनका चोटा इसी तुम्हारा बड़ा, जो ड्रें, बड़ा सरीं के तो ऐसी हो जाता है, तो ये मेश कईडे, तो बोले, ये किसी किसी काल में इंद्रा बने हुए थे, और इनकी महल में रहने की बड़ी आसकती थी और वो महल में रहने वाला शरीर तो मर गया लेकिन वास्तना बनी रही तो फिर वो जैसी जिसकी वास्तना होती है नियती में सुरश्टाने वास्तना पूर्ति का सायोग देना है तो उनकी वास्तनाई शिग्र पूर्ती हो चलिए उनको ये कीडे मकोडे होकर महल का मजा ले रहें गुम रहें तुम तो जब वास्तु बुजन करोगे तब आओगे लेकिन ये तो पहले से ही गुम रहें तो हम भी गुम रहें सो तो है इंद्र जी सो तो है इतने सारे इंद्र भोग भोग के भी वासना नहीं मिटा पाय तो तुम नहीं वासना मना रहे हो कितने अजीब इंद्र चोकने हो गए कि इस वेश में कोई साधारन आदमिया आप नहीं हो करपा करके बताईए ब्रह्मा जी ने अपना स्वरू पर गट कया अब र unjust डंड़त प्रणाम क्या बोले कहा तभोग ताउ यह मिले तो सुखी हो जाओं ऐसा करू तब सुखी हो जाओं तो अंदर क्या अंहे रहा यह तो कल्पना वहां सुख की हो दिवा की सुख तो अपने आत्मा से मिलता है अब मोगरे के फूल हो फूल हो ये वासना तीव रहो और फिर मोगरा मिले तो बहुत सुख मिलेगा अब मोगरे के फूलाग है आग है ठीक है वो क्यों कर लिया तो वोले सुख किसको मिलता है वोले वासना को सुख का एसास होता है बार के सुख का एसास वासना को होता है अप तो अपने आत्मा का होता है, लेकिन समझते इसमें से मिला। पलाना मित्र आजाये, प्यालाना सबन्दी आजाये, बहुत वासना थी, उसका कार्ड मिला, पोस्ट कार्ड, अंतरदेशी मिलाया, टेलीफं मिला। हम दंग रहे गए, पलानी तारी को आ रहे है, बारा अप्रेल को हम दिल्ली एर पोट पर आएंगे, ग्यारा की रात चट पटाते रहे, सुबह जाना है, सुबह गए, एक से एक पैसेंजर उतर रहे, लेकिन हमारी नजर में उसकी कोई किम्मत नहीं, लेकिन जहां मित्र की वा आए तो वासना मिटी तो सुख यहां हुआ, अगर मित्र में ही सुख का बंडार होता, तो दूसरे पैसेंजरों को सुख मिलता, आप देखकर सुख ही हो रहे, तो आपके साथ खड़े हैं, वो भी सुख ही होने चाहिए, जब इमिगेशन से पसार होकर गेट पर बाहर आया और आप मिले तो, आलिमन करके मिले, पहली सेकंड, दस सेकंड, जो आनन्द आया, सुख मिला, दो मिनिट के बाद वो सुख नहीं रहा, अब दूसरी विचारदारा अव्रति चल पड़ी तो सुख तो आपका अपना था, उदर मित्र में बरसाया, पत्नी में बरसाया, पती उदर बरसा के फिर वहीं से जैसे कुता हड्डी चबाते-चबाते मसुडों से खुन निकलता समझता कि हड्डी में से मजा रहा। ऐसे जीव बिचारा भगवान की माया में भुला समझता है यहां से सुख मिला यहां से। सुख स्वरूप तेरे परमेश्वर का आत्म देव का है, तो उसका सीधा सुख लेने के लिए बस सीधा पूरा प्रभुगार आती, बास, ए सुख स्वरूपा, ए ज्ञान स्वरूपा, ए आनन्द स्वरूपा, ए देव प्रभो नात, प्यार और पुकार, पुकार और प्यार ये सुगम साधन है, उसी के नाम का चिंतन, उसी का सुम्रण, जैसे मकान बनाते हैं तो मुख्य संकल, पैपिर सिमेंट, इंट, दर्वाजे, कारीगर, ये सब उसके पोशक आवंतर संकल में, ऐसे पक्का कर लो कि हमें तो भगवत सुख चाहिए, भगवत आनंद चाहिए, भ भगवान का मादूर्य चाहिए, भगवत प्राप्ति चाहिए, उसके लिए बस काना, पीना, शरिड की रक्षा करना, लेकिन स्वाद के लिए न खाओ, मान के लिए बजन न करो, या बजन भगवान को पाकर ये पाएंगे, ये पाएंगे, तो भगवान समझता के ये तो मे आपको वो चीज वो खिलोना थोड़ा बहुत दे देते कभी देते कभी ख्रपा करके छीन लेते ताकि इसमें फस न जाए मैं तो उन तीन संतों की बात तुम को बताऊंगा सवराष्ट से नर्सी महता गए और महाराष्ट से एक नाथ और तुकाराम बाबा संत समिलन्था पंडर फुर में तुकाराम दर्शन करते माजा विठला माजा पंडरंगा तुमची भार किरपाई तुम्हारी वोध कृपाई राजाई जीजाई ऐसी पत्नी दी के उठते बैठते सुनाती और कभी कबार तो डंडा मारती है अंगन्ना और गन्नी के दो टुक्डे कर देती है आदा उसका आदा मेरा हो जाता है आज सक्ती मिटा कर तेरे में प्रिती लगाया ऐसी जगडा खोर पत्मी तुने दिये तेरी दयाल नहीं मेरे विठ तु मेरा कितना खयाल करता अगर इस्त्री भगत होता तो जाके कहता कि क्या तेरी भक्ती करता हूं ऐसी राण दे दी कि उड़ते बैठते सुनाती है क्या मैंने बक्ती किया तो कोई पाप किया अब कुछ कर डाइवर्स हो जाए या तो राण मर जाए या तो मैं मर जाऊं अगर संसार का पिठ्थू हो था कोई तो ऐसा जाकर भगवान को उल्हाओ ना देता लेकिन जो भगवान कोई चाहते तो तु कारह माराज भगवान को बोड़ते तो मारी भड़ी किर्पा है जगडा खूर पत्नी दिली आहे माज मन संसार से खीचने के लिए तेरे तरव लगाने के लिए तेरी लिलाए नहाई नहीं तुम चे दिलाएका माजी मावली, माज़ाविक भीठल भीड़ावली, कैसी मावली आये? माजी पत्नीश स्वाभाउ। अज़योच माझे चोठी पकड़न माझे चलावते अने मी तुम अ तुम्चे नामची चोठी था मिले आए तुम कुटे जानारी माझे मावली गुरु मंत्र रुपी तुम्चे नामची चोठी माझे कड़े आए तुम कुटे जानी है माजी चुटी तना चेकले दिलियत में काई करूँ तुम चिदली लाए माजी पौंदुरंगा माजा बित्तलाओं माजा गोमिंदा माजा गजानंदा माजा अने करूपाओं देखने वाले पागल समझेगे लेकिन उन पागलों को पता ने कि तो कार हम विठ्थल के साथ एकार गोरे फिरवो शंत प्रवर चाते हैं एक नाचि माराज ओ मेरे विठ्थल, क्या तुमारे लिला है। कहसी गिर्जापत मी दिलियाय तुमी। मजा सक्ळाकार्यती इच करदीच। माला काई संसार काची इंतन करून आइ दिय। हा तुमची क्रपानाइक में निश्चिन्त सर्वभावे तुम चाज भजन करूत्त सीच पत्नी दिलियाय। सारा मेरा मंत्री कार्य में मंत्री जैसी घर में लक्ष्मी जैसी बोजन कराते समय। मात्री का वात्सलिय। ये माजा विठ लाहा तुमची क्रपाज आए नगीर चाक आए तुमची क्रपाट साधी नहीं हाए। तुम इच सांगा कसी पत्नी दिलिय। मैं निश्चिन्त फीर तुम निश्चिन्त तुम महच्च कड़िये तो संत सम्मेलन भी ये तो है। ओ माजा पांडुरंगा कित किती तुमी माजा खयाल राक लिया है। इस प्रकार वेकनाजी महाराज पांडुरंग की मूर्ती देखते और वो जानते के पांडुरंग पाहर मने काग्र करने के लिए बाहर देखते बाकी तो वो पांडुरंग मेरा आत्म होके बैठे शांतु आत्मा में। तो सावराष्ट्र, गुजरात का सावराष्ट्र, कठ्यावाड के नरसी मेता। वो पांडुरंग महारा सावर्या आई आइन बैठो महारा सावर्या अखिल ब्रह्मा अन्दमा एक तुम स्रीहरी जुजवे रूपे अनंत भासे वरक्ष मा बीज तुम बीज मा वरक्ष तुम। वरक्ष में बीजों की सत्ता होकर तुचुपाए। भलू थयू भागी जनजाल ओमारा विठल सुखे बजी सुश्री ओपार। दो बरतन ओते तो खटकते हैं और तुमने एक बरतन रुपी पत्नी को अपने चरड़ों में बुला दिया। तु कितना कयाल रखता है। कि तुमारों क्याल दाके चे मारा सामडिया सेट। मारी हुंडी स्विकारी ओ शामला गिरदारीन पचिया गडपन नो तु जोई तुने कोणे मोकलियू ते सठ वर्षे तेज मोकलियू क्या मरवा वालू छे मारा वालूडा तु सूशू गरे जे। उंतने ओल की जो ओ कालूडा ये कानूडा रे ओ मारी ओ मारा वालूडा ओ मारा कानूडा ओ मधुमया ओ सुख स्वरूपा बेवासन हो इन तो ककड़े हो गरडा गड़ी हो इन तो चीड़े बांजगर था है एटले डोसीन तारा ठेकाने बोलाई ली थी तु केटलो वालो जे केटलो क्याल राखे नर्सी मेता समाहित जित्धोरे कितने सरने मगवान मौन ऐसा कार को चाहो तो क्या कार सुख दे देगी ओ मेरी मारूती रे मारूती मेरी मर्शडी रे मर्शडी करो तो पागल खाने में चले जाओगे और मेरे प्रभू करते हो तो प्रभू के द्वार पहुंच जाते हैं अनन्य चेता सत्तम यो माम सुम्रती नित्यश्वत अस्या हम सुलभपार्थ नित्य युक अस्य यूविना हर परिष्टिती की गहराय में प्रभू का हाथ देखो मधूर शांती रुपं मधूरं निपुरं मधूरं बंसी मधूरं द्रस्टी मधूरं प्रुथ्वी मधूमे जल मधूमे तेज मधूमे वायू मधूमय आकाश मधुमे, शास्त्र मधुमे, गुरु मधुमे, आत्मदेतु मधुमे, ओ मधुमे प्रभो, ओम, ओम. यह ऐसा, वो ऐसा, यह ऐसा, कॉय को जैर बनाते हो, क्यों विष्ष बनाते हो? हाजरा हजूर जागंदी जोत भरम पड़ा हुआ है कि इतना करेंगे इतना नाहेंगे इतना जपेंगे यहाँ जाएंगे तब कुछ होगा साधना के बल से भगवान को चाहने वालों को भी धन्यवाद है लेकिन भगवान तुमारी साधना के बल में किसी जन्नम में साधना का बल बढ़ जाए तब ही वो तड़फ का रूप लिहाएगा अगर तड़फ नहीं आई तो साधना के बल से सिद्धियां आसकती प्रसिद्धी आसकती सुरग अत्वाय वर्ष्राप का सामर्थ आसकता साधना के बल से भगवान आजाए मुझे तो कठिन लगता है साधना के बल से मुक्ती मिल सकती है महाराथ मुक्ती कैसे आरे साधना ऐसी करो ऐसा करो नंगे पैर चलो ऐसे उपवास करो ऐसे व्रत करो को जीव जन तुना मारे तो मुझे आव्यपुंत और आत्मा की अमरता जान करो मुक्ती की आत्रतो का सकते लेकिन भगवत रस तो बढ़ाम की पृति सेया है, वह वह दादा मी बुध्धी योगम तम ये नमाम उपयान्ती थे, भजताम पृति पुरक, जो पृति पुरक मुझे बजता है, तो क्या पृति संसार कि पृति करने योग ये भागवान पृति करने योग है, इतना ही अपने मन को पूछो, क्या संसार के जनम का तिन वी तुटा धोल भी अगले जनम का नहीं है रहे कंउयर, अब क्या प्रिथी करेगा और नहीं गदा ? भूटा फूटा कुलर भी नहीं ले जाएगा ? संसार का चिंतन कर से मर रहा है, समझार एंगर तुलसी दास्ते मन को समझाने की भी चार रिते मता हैं, साम, दाम, दंड और बेत। कभी-कभी तो जो इसा मन भोले उसके विपरित करके उसको दंडे तु ले खाँ, जेसे गांदी जी को चतनी खाँ हो इतु नीम की चतनी, ले खाँ चस को ले राम नु रस्न थी ले उन चतनी नो रस्ने ले भाँ दढ़ द दाया हु तो च्तनों अभी तु महारा हैुत हुत् आपनेये आपको थे अपको थापठते थे itve ये रहे ले अच्छे के लिए फेले करते हैं थे ले कन अभी तो में बडे चाला को गाये हैं किंप आपको दिखाने के लिए कह वी बडे मात मुने है समयर नरायन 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 प्रभारे माधो ओम मोर्ड दो हो ओो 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 ओम हारी ओम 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 ऑगवान का साकारुप चाते हो तो उसीमे द्रड़ तक, भगवान की प्रेमा भक्ति चाहते हो रधे में हुए। भगवान से जीवन मुक्ति चाहते हो तो वही तो जैसा आपका तीवर संकल होगा। भक्ति रस चाहिए, शांत रस चाहिए, अथ्वा तत्त रस चाहिए, तुम्हारी मर्जी तत्त रस चाहिए, तो भगवान की नजरिया से अपनी नजरिया मिलानी पड़ेगे। भगवान का साकार कुछ चाहिए, तो फिर हो पुकार का बल, बाला नाम रोधनम बलम, बच्चे का बल क्या है के रूधन, बाला नाम रोधनम बलम, ऐसे ये प्रभो, एनात, एनात, चट पठाएं, उत्तर देगा, प्रेणा देगा, प्रकाश देगा, सुगन देगा, ऐसा करते करते, उसी में रुक गए, तो उसी खिलो न भी रह गया, निगी, उसके बिना चट पठाट, कम न हो पाए, बस तो फिर वो लिए, जिस रूप मैं चाहते हूँ, इस युग का ये सवभागिरा, ऐसे ही पुन्यात्मा और भी कहीं होंगे, उनी के पुन्य प्रभाव से ही बारत को आजादी मिली होंगे, मेरा ऐसा अपना मंतब बे, जब पुन्यात्मा अफ्तरित होते हैं, तो प्रजाका भी पुन्या बढ़ जाता है, नो, तो ये सादो संत कुम्ब का मेला होता है, तो फिर आपस में मिलने जुलने का अउसर पा ले थे, तो कोई सादो ने पूछा के, तुम कैसे सादू मन गए हरी बाबा से, बोले हम बच्चे थे, खेलते थे, तो एक सादू आता था, हमारे साथ आके खेलता थे, उसकी जुली लटका थे थे, बिख्षा करके आए, एक जिनों कुट्था उनके पिछे पिछे चला रहा, बाबा ने कुट्थे को कुछ नहीं दिया, जा बाग जाओ, आज कम बिख्षा मिली, तो कहीं पोचिला के अपनी बिख्षा मांग ले, मैंनी देता, बाबा ने जु कुट्था, ए सब खुशा मत मत करो, नहीं मिलेगा, आज बिख्षा तू जा के वहां कर, उदरी कर, मैं देने वाला नहीं हूँ मेरे को, आपना पेड़ भरने बरगी बिख्षा मिली, आज नहीं देता हूँ, लेकिन कुट्था क्या माने, बाबा आ गया अपनी बाबाई पर, मुले मानता नहीं, पूँचे ला रहा है, खुशा मत कर, जाओ, उल्टे पर सला जाओ, और कुट्था सर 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 सर, उल्टे पर जा रहा है, मुह इदर और पूँच उदर, खुशा में जा रहा है, तो हम खेलने वाले लड़के दंग रहेगे कि बाबा नी क्या खेल कर दिया लिला कर, बाबा को आद जोडे बाबा, ये कौन सा मंत्र है आपका, कुट्था भी आपकी आगया मांगता और उल चल सकता हूं, तो चल पड़ा में क्या है, बस उस बाबा को देखकर पता चला कि कैसा है भगवान का प्यारा संतों का हुकूमत प्रकर्ति पर, अब उस प्रकर्ति के स्वामी का ही प्राप्ति करूँगा, और मैं हरी बाबा बन गया, और उसने कर दी अपनी कृपा, ये हो गए उनकी करपा, मिल गए, इमेंने मिलाया है, उस कथा प्रसंग में इतना ही है, बाकी का मेरा मिलाया हुआ है, तो जब हरी बाबा को मिल सकता है, और हरी बाबा के दो, देखने वाले संत की आग्या से कुत्ते में उल्टे फेर चल सकता है, चल सकता है, चलवा सकता है, तो इसका अस्थित्व कितना सरल है, सहीज. आप कोई बुरा काम करते तो रदे की दड़कने केसी बढ़ चाती. आप चाहते कि दड़कने बढ़े हैं, तो कैसा बढ़ा देता है, कितना ख्याल करता है. अप चाहते कितनी गल्तियां करें, कितना भूलते रहें, भगवान हमारे हैं कि नहीं है, लेकिन वो तो जानते कि हमारे हैं. जैसे बेटा मां को भूल जाए लेकिन मां तो ख्याल दखती कि वहां खेल गया कहीं गिरेने ऐसे हम जब कर्म करके गिरने की जगा जाते तो रदय की धड़कने बढ़ा देता इससे ज़्यादा उसके अस्तित्व का प्रमाण कहां बाहर खोज रहे जाओगे अलफट पार्क में सेंप्वल सेक्षन की कथां के सेट से सुन लेना वो हिंदु धर्म की निंदा करता था हिसायों के चकर में आकर हिसायी बन गया था शामलाल सक्से ना पीच्डी कर रहा था तो किसी सादू ने कहा अगर तू बोलता है कि इंदु दरमेसा है, कफोल है, डखोसला है, तो तुरे को ये सब मैं प्रशन पोछूं कि वो सूर्य वहाँ है और सूर्य मुखीदर कैसे खिलता है, बले पता नहीं तो जब तू दिखने वाले का ही सब नहीं जानता है, तो जिस से देखा जाता है, उसके विशय में तुझे बोलने का क्या अधिकार है, डैनी के ख़वार के संपादक, बट जी ने उनके तरकों को काटा, लेकर वो बोले, ये सब हम ठीक है, आपके साथ, बैस में हम हार गए, लेकर नहीं मानते हैं उतरक, सादू ने का अच्छा, तो त है, अगले इतवार तक भगवान करेंगे कि तुमको कोई चमतकार सा मिलेगा, एक घंटा रोज दुरूत आरा के तरफ टिक-टिकी लगा कर त्रा टक करो, करेंगे मेरे ठाकोर जी, कुछ नो कुछ चमतकार हो के रहेगा, वो सेंपोल सेक्षन दूसरे हपता बड़ा लिफा पापंद कवर, नाके माराज को दियार कवर में लिखा था, कि मैने एक दिन दुरूत आरा पेत्रा टक किया रात्री को है, अपना जो कुछ खाना पिन था, लेट गया तो, कुछ मेरे को कोई, एक्स्पिडेंस नहीं हुआ अनुभव, दूसरे दिन रात को थोड़ा सा, ति मेरा आकाश दिखे, वो तो तु राटक करने से दिखना है, मैं कोई इंप्रेस नहीं हुआ, तीसरे दिन कुछ, प्रकाश प्रकाश ऐसा कुछ, लेकिन चवथे दिन रात को तो आश्चरी को भी हैरानी हो जाए, मेरा अपना पाला हुआ कुदा, मैं जो ही लेटा पलंपर, कुदा कोद कर मेरे पेट पे आकर बैट गया, उसकी इस हरकत से मैं दंग रहे गया, उस देखते हैं रहा, लेकिन कुदा ने सिर नजी करके मेरे कान में मनुष्य बोले, उस बाशा में कुदा ने बोला, कि इश्वर्क के अस्तित और सत्ता में इसे बड़ा प्रमान क्या च आता है मुर्क, मेरा पाला हुआ कुदा मानुष्य बासा में ये कह, मैं दंग सा रहे गया, दूसरे दिन में कहने गया अत्रा टक, और इनी खयालों में खो गया, मेरी जीब अब बोलतीने में गुंगा हो गया हूँ, इसलिए आपको पत्र पढ़ने का कष्ट देता हूँ, कृपाया कोई उपाय हो, तो मेरा गुंगा पन मिठ जाए, महरादने का सपत ले कि अब हिंदू धरम के सादू, संतों को, भगवान को और शास्त्रों को तुछ नहीं मानेगा, तेरे खोपड़ी में पाद्रियों ने जो भी जहर भर दिया नास्तिकों ने हां हिंदू धरम की विरोधिया, लेकिन हिंदू धरम के लिए कभी भी अश्रद्धा की बात नहीं भगेगा, मेरे को बचन दे, उसने का लिखके दिया कि बचन प्राउमिस, अच्छा आप धुरू भगवान के भगते हैं, उनको प्रात्ना करके उनके तरप टिक-टिकी लगाना, दूसरे सब्ता वो है, आपोले महराजा, मैं बोलता हूँ, भगवान की जै, मैं अब सेंपल सेक्षन नहीं, मैं शामलाल सक्से, नापना पुरान नाम रखता हूँ, और मैं मंदिर में जाओंगा, ये वो कर रहा है, मायन वायान सब सच्छे, ये इश्वर के अस्तित्व का क्या प्रमान है, इश्वर की सत्ता का, इस नाम की पुस्तक चपी है, उसमें ये गटना तवर्णन है, और भी कई दूसरे गटना हैं, दूसरे उपुस्तक पढ़ने से नास्तिक आदमी को भी मानना पड़ेगा, कि वो आजराजूर है, सत्ता है, चेतन्ता है, मात्मों ने उस चार प्रश्णों के उत्तरों में अपने अपने अनुभव भेजें, उससे वो पुस्तक बनी है, यतनी बड़ी, तो इश्वर जैसा सुलभ, सुख पूर्वक और शाष्वत उपलब्धी दूसरी कोई नहीं, बाकी की जो उपलब्धी है, वो नश्वर है, और प्रतित होता है, कि मुझे ये मिला, मैंने ये पाया, पाया नहीं प्रतित हुआ, कि मैंने पाया, थोड़ी देर के बाद सब हो जाएगा, थोड़े समय के बाद से हो जाएगा, जैसे सु अपने में देखते हैं, ये पाया, ये पाया, ये पाया, आँख खुली तो कुछ नहीं, ऐसे यह आँख ढ़ली तो कुछ नहीं, राम, राम, संग है, क्या पाया, खाक पाया, क्या मिला, मैं पी-एच-डी में में में पद पाया, में मकान पाया, में दुकान पाया, में तंदुरस्ती पाया, लेकन आख बंद हो गई और मर गए, तो क्या पाके ले जा रहे हैं, क्या पाया, प्रतीती हुई ये पाया, ये पाया, सोपने की आख खुलती है, तो जो सपने का पाया हुआ चू हो जाता है, बरम तूट जाता है, ऐसे यहां आख बंध होती है, तो जो पाया हुआ है, उसका बरम तूट जाता है, अखेला आया था और अखेला जा रहा है, जन्सकार जो भी है, नश्वर्ता के जगत की सच्चाई के उराग दूशे, फिर भटकन है, और क्या पाया, दो मकान है, मान ले मकान दर्ती पे पड़े, आम में गुश कए दो मकान मेरे, मेरे पांच लाख है, पांच करोड है, पांच अरब है, मान ले, तेरा तो सरीर भी बेटा तेरा नहीं है बहिया, या या तो दफना देंगे, या तो जला देंगे, तेरा तो वही है, जो सब का है, था है और आदि सत, जुगात सत, है भी सत, नान कहो से भी सत, ये अवंतिका नगरी, भाउन तिर्थ भी है और भगवत तिर्थ भी है, और कुम्भ, हजारो हजारो, नरबदाशनान, गंगाशनान, लेकिन कुम्भशनान एक ही, उतना पुन्य अर्जित कर देता है, और कुम्भशनान में तीन भाते होती है, एक तो वातावन, भूमंडल का वातावन, शरिल की आरुगिता में साहता देता है, जल में तेज तत्व है, चंद्रमा और सुले के किरण, जल में तेज तत्व की बाहुलता, उमानसिक दोशों को हरता है, और फिर महापुरुशों का सत्संग ये बवधिक दोशार के जी घुरदय में भगवान को भर देता है, इससे कुम्भश की पूर्णता का फाइदा मना जाता है, कुम्भु में आये और आगे पीछे धका धकhe करके गोठा नारा खालके चले गए, ठीक है, नईवालों से वो ठीक है, लेकिन कुम्दू का पूरा फाइदा तो ये है, कुम्ब में आये तो अवंचनी कर्मों का त्याग और वंचनी कर्मों में प्रीती रुच्छी वंचनी कर्मों में उद्देश है इश्वर प्राप्ति और इश्वर प्राप्ति सत्संग से सुलब होती है भगवत सुम्रन से सुलब होती है भगवत जनों के संग से सुलब होती नहीं तो जहां कुम्भ होता है वहाँ तो लोग बाहरा हो मैंना रहते तुमको तो रहने करने की खिलत है उज्जेन में और शिप्रा की तट पर तो लोग तुम्हारे पहले ही रह रहे थे अभी भी रह रहे और तुम चले जाओगो फिर भी रहेंगे लेकिन उनका उद्देश से इश्वर-प्राप्ति होता तो उनको भी लाब होता उनका उद्देश है के गुम्भ होमें घूमने का तो घूमले भाई आप उद्देश मेश्वर-प्राप्ति का बनाई और उस मी छट-प्र्टाट मिला दीची बास ओम, ओम, नारायन, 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 नारायन पर मिल जाता है, उसमें प्रारब्द का सायोगुना, लेकिन इश्वर पाने में प्रारब्द की गुलामी नहीं है, करम की गुलामी नहीं है, बस इच्छा को तिवर बना दो, बास। चेला बटोरना है तो उसमें प्रारब्द चाहिए. अब हम नाना करते हैं कभीरा जोगी जगत गुरु तजे जगत की आश चला बनने की आश छोड़ दे तो चले ही चले बन जाएगे कभीरा जोगी जगत गुरु वो जोगी जो है भगवान से जो जोग करता हो तो जगत का गुरु है कभीरा जोगी जगत गुरु तजे जगत की आश जो जग की आशा करें तो जग गुरु और वो दास आप जगत की इच्छा करेंगे तो चाहे जोगी पदबे हैं तबी भी आप दास हैं और भगवान की इच्छा करेंगे तो आप जहां भी हैं भगवान की दुलारे हैं महा पुरुशें, संत पुरुशें, भगवत भगते जगत की इच्छा आपको छोटा बना देती और भगवत इच्छा आपको मान बना देती जगत की इच्छा आपको असहज बनाती और भगवान की इच्छा आपको सहज बना देती जगत की इच्छा सुख का भास कराएगी सुख ही नहीं होने देगी और भगवान की इच्छा सुख मय बना देगी जगत की इच्छा से सुविधा मिलेगी सुख के साथ दुख भी पैदा होगा भगवान की इच्छा से आनंद मिलेगा सुख खर दुक दोनों छोटा हो जाएगा सुख दुक सquपना हार लाला ओओओओओओओओओओ पानुरंगा ओप्रावो हो गयाम देवा ओअ आत्म देवा ओविष्व देवा क्या देर लगती इसो से मिलने में क्या दे लगते हैं, बापो आप मिलें कि हम बिलकुल मिलें, हमसे बिछड सके वो उसकी शक्ती नहीं है, उसकी ताकत नहीं जो हमसे बिछड जाए, वैसे ही आपके साथ भी है, लेकिन आप मानते नहीं न, उसकी क्रपा को मानते नहीं, जानते नहीं, क्या करें? इसलिए करो चलो, आओ मिलके रोएं, और क्या करें? तो रोएंगे तो नाटकवाजी होगे, कमरे में रोएं मानतारिश है, अब यहां तो रोना नहीं आता है, उसकी महता याद करके आँन नहराया है, उसके लिए हमसना भी उसकी बंदगी है, उसके लिए रोना भी उसके लिए सेवाकरना भी बंदकी. अए राम, बस तेरे लिए कर रहे बस, चोतित भावेस ब्हलीका, जिसमें तूराजियों में वोई करौ। जिसमें तू प्रगठ हो, वोई मुझे से करवा। जिसमें मेरे लिए तेरे लिए तडब जगे ऐसा करवा न, नहीं तो मारूंगी, मारूंगा तबे, ऐसा कर कि उसको मारने लग जाओ, देखो क्या करते हैं। मैं तो बगवान के लिए उपद्रों कड़ा कर रहा हूँ, वो ते न, जो खिलापत करते हैं किसी की। राजद्रोही होता, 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 र तेरे भावी को मारा, अब तेरे को मेनी छोड़ूंगा, उठाई गदा, चला अब लेव कहा है वो, बोले तो विष्णु है, तो सरवत्रा है, सब के रदे में, तब अपने रदे में गदा कैसे मारूं, अब तेरे को मारूं कैसे, चलो तेरे भाग्तों को मारूंगो, तो बढ़ उसको निए रगेसे बदले में भी भगवान मिले उसको उसका मतलब यही ताप बदले को सथाने लग जाओ आप अनु अपत्र उच्णु पहले लगा शिशी उपाल गालियन देने लगा गालियन दे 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 प्रश्न निश्मा कर दे एक स्वएक मिदुद। सुदर्शन फेका। गला कटा, सुष्वपाल गिरा। लेकिन उसका अंतवाग जोत बगवान में मिल गई। कंस भैसे भजता था, सुष्वपाल द्वेश से भजता था। कंस को इतना भैथा कि जब भोजन करते हैं चपर चपर तो यहता था कि वह आतो नहीं गया, कंस भाल गया, मेरा दुष्मन आतो नहीं गया। ऐसे कंस की भी सत्वती हो। लेकिन उसको जीवनकाल में रस नहीं मिलता। लेकिन आप प्रिति पुरवग भजेंगे तो जीवनकाल में आरमी रस भक्ति साधन रूपा, फल रूपा, रस रूपा कही गए। तो अपन उस रास्ते चल रहे हैं। कंस के रास्ते भी मुक्ति हो सकती है। शीशुपाल के रास्ते भी मुक्ति हो सकती है। रावन द्वेश से भजता था। कंस भाय से भजता था। शीशुपाल द्वेश से भजता था। गुप्या पृति पुरव भजते थी, जोगी आत्मभाव से भजते, ज्ञानी सोम स्वरुप से भजते, जो जैसे भजते उनको ऐसे मिलाता। ये यथा माम प्रपध्यनते ताम तथेव भजामिहां, जो मुझे जैसा भजता है, मैं उसका ऐसे ही उसको भजता हूँ, ऐसे ही मिलता हूँ मम वर्त माने वर्तंते मनुश्या पार्थ सर्वशा, ए प्रथा अनंदन जो भख्त जिस प्रकार मेरी शरण लेते हैं, मैं उन्हें उसी प्रकार आश्रे देता हूँ, क्योंकि सभी मनुश्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुकर्ण करते हैं बेटा मा के लिए तडफे और मा नहीं तडफे तो मा काय की मर जा मा, मा काय की तो बेटा तडफ रहा है, पुकार रहा है और मा आती नहीं तो मा को मर जाना चाहिए ऐसे भक्त इमानदारी से तडफे और भगवान नहीं आए तो भगवान को भी मर जाना चाहिए लेकिन भक्त इमानदारी से तड़फे तब की बात है हम जूठ मूठ तरफे तबी भी बहुत कुछ दे देता है तो सच मुठ तरफे तो अपने हाप को बेचने वाला है जो न करे राम सो करे कि नारा राम जी कहते हैं के तुलसिदास उस भक्त ने जो बहार लगाई है उसके भाग्य में बच्चा है कि नहीं तो बच्चा तो दस जनम तक नहीं है लेकिन वोई भक्त कि नाराम के पास आता जाता रहा कि नाराम एक बार मोज में आ गए अब और ही सादुट अरे बोले सेठ के बच्चे सार्थ से आता है क्या लाया साले बोले बाबा जी पूरी है जितनी पूरी है उतने बेटे दिये जा बेटे के लिए आता है तो पूरी दस थी तो दस बेटे हुए जब दो बेटे हुए बिस टका पेमेंट हुआ तो तलासिदास की आमत्था तिकवाने गाए. तुल सी दासिदास ने कहा ही घृथ junior का ले विर माली की गात के आख Dennisare, Raja मीरो कही. rented. तुल सी दासिरा को तु रामजी ने का दस जनम तक नहीं है. किन्दारम मोज में आगे हैं, वलिजाद दस दे दिये, उसे थको दस होगे, बेटे. अब जिसको जाना है, रोको मत, समयो.